आप सभी ने मम्मी के बारे में तो ज़रूर सुना ही होगा। दरअसल जब किसी भी मृत शरीर पर लेप लगाकर उसे सालों तक सुरक्षित रखते हैं तो उस प्रक्रिया को मम्मी कहते हैं। ये प्रक्रिया प्राचीन समय मिस्र में अपनाई जाती थी, जब वहाँ के लोग अपने प्रियजनों की मौत के बाद उसकी मम्मी बनाकर उन्हें सालों तक संभाल कर रखते थे। अब हाल ही में मम्मी को लेकर एक भयानक खबर सामने आई है। यकीनन ये खबर आपके रोंगटे खड़े कर सकती है। सूत्रों की माने तो मिस्र के अलेक्जेंड्रिया शहर में नौ फीट गहरी रहस्यमयी पत्थर की कब्र को खोलने की कड़ी चेतावनी दी गई थी। बावजूद इसके उसे खोल दिया गया। ऐसा कहा जाता था कि यह एक शापित कब्र है, जिसे खोलने से काफ़ी समस्याएं आ सकती है, लेकिन फिर भी लोगों ने उस शापित कब्र को खोल दिया। ये कब्र करीब 2000 साल पुरानी है और इस कब्र में खोजकर्ताओं को पूरी तरह से सड़ चुके तीन ममी मिले हैं। सूत्रों की माने तो ये तीनों ही ममी काले ग्रेनाइट से बनी कब्र के अंदर बदबूदार सीवर के पानी में तैरती हुई मिली। दरअसल साल 1922 में जब राजा तूतनखामुन की कब्र खोली गई थी तो उसके कुछ समय बाद कई लोगों की मौत हो गई थी और इसके बाद से ये अफवाह फैली कि यह एक शापित कब्र है, लेकिन इस कब्र को खोलने के बाद अब तक किसी को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचा है।